Hello and welcome to my HTML tutorial. तो इस ट्यूटोरियल में हम HTML forms में TextArea Input को क्रिएट करना सीखेंगे। The TextArea Input defines a multi line text input in HTML form. TextArea Input की मदद से हम अपने HTML form में multi line text input create कर सकते हैं। अभी तक हमने जो इनपुट फील्ड्स HTML form में यूज़ किए थे वो सारे के सारे input fields single line input accept करते थे, मल्टी लाइन इनपुट एक्सेप्ट नहीं करते थे। तो अगर हमें मल्टी लाइन टेक्स्ट इनपुट चाहिए होता है फॉर्म में तो हम TextArea Input का यूज़ करते हैं। We can create TextArea Input by using TextArea element in HTML form. अगर हमें TextArea Input HTML form में क्रिएट करना है देन हम उसके लिए TextArea element का यूज़ करते हैं। The TextArea Input is mostly used for creating message description fields in HTML forms. अगर हमें अपने HTML form में मैसेजेस फील्ड्स या डिस्क्रिप्शन फील्ड्स या फिर किसी, किसी टॉपिक से रिलेटेड इंफॉर्मेशन फील्ड्स को क्रिएट करना है देन हम TextArea Input का यूज़ करते हैं। तो जो TextArea Input होता है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। अभी तक हम जो क्रिएट करते थे इनपुट्स HTML form में उसमें कोई भी रो और कॉलम नहीं होती थी और उसमें जितना भी इनपुट होता था वो हम सिंगल लाइन में पास करते थे। लेकिन यहाँ पर हम एंटर का यूज़ करके टेक्स्ट को मल्टी लाइन में भी पास कर सकते हैं, इसीलिए इसे मल्टी लाइन टेक्स्ट इनपुट भी कहा जाता है। तो अब हम एक प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं कि हम किस तरह से अपने HTML form में TextArea Input को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना VS Code open कर लिया है। अब हम यहाँ पर TextArea Input को क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले मैं फॉर्म एलिमेंट ले लेता हूँ एंड फॉर्म एलिमेंट में जैसा कि मैंने स्लाइड में बताया था कि TextArea Input को हम मैसेजेस या डिस्क्रिप्शन फील्ड या फिर किसी इंफॉर्मेशनल फील्ड के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक लेबल ले लेता हूँ और इस लेबल में मैं पास कर देता हूँ मैसेज एंड यहाँ पर हम लिख लेते हैं मैसेज इनपुट। इसे भी मैक्सिमाइज कर देते हैं और यहाँ पर हम टेक्स्ट एरिया एलिमेंट ले लेते हैं। अब TextArea element में मैं ये नेम और आईडी डिलीट कर देता हूँ बिकॉज इसका कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास TextArea Input में कॉलम एट्रीब्यूट होता है, cols attribute sorry and rows attribute होता है। कॉल्स एट्रीब्यूट की मदद से हम अपने टेक्स्ट एरिया की विड्थ को इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब उसमें नंबर ऑफ कॉलम्स को हम इंक्रीज कर सकते हैं। उसी तरीके से रोज एट्रीब्यूट की मदद से हम अपने टेक्स्ट एरिया की हाइट को इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब हम अपने टेक्स्ट एरिया में बहुत सारी रोज पास कर सकते हैं। तो हम देखते हैं, यहाँ पर मैंने 30 कर लिया एंड रोज 10 कर लिया। मैं यहाँ पर लेबल में ब्रेक पास कर देता हूँ ताकि ये टेक्स्ट एरिया नीचे वाली लाइन से आने लग जाए। अब मैं फाइल को सेव करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एक टेक्स्ट एरिया आने लग गया है। हम इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, हेलो वर्ल्ड। अभी तक हम जो टेक्स्ट लिख रहे थे उसमें हम जो भी चीज़ लिखते थे, H T M L is great. तो अभी तक हम जो भी चीज़ लिखते थे उसमें क्या होता था, हमें एक ही लाइन में हम लिखते चले जाते थे। लेकिन अब क्या है कि हम मैसेज बॉक्स में ये जो हमने टेक्स्ट एरिया के थ्रू क्रिएट किया है, हम इसमें एंटर का यूज़ करके नेक्स्ट लाइन में भी आ सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना कितना भी टेक्स्ट पास कर लेता हूँ, मैं यहाँ से एक डमी टेक्स्ट ले लेता हूँ इस टेक्स्ट एडिटर से, लॉरेम, और ये मेरे पास टेक्स्ट आ गया है। मैं इसे ही कॉपी कर लेता हूँ, कट कर लेता हूँ सॉरी, एंड यहाँ पर जाकर के मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा कि हमने यहाँ पर जो टेक्स्ट टेक्स्ट एरिया में पास किया है वो मल्टी लाइन टेक्स्ट है। तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि हम फॉर्म में टेक्स्ट एरिया कैसे क्रिएट करते हैं। मैं यहाँ पर बटन को भी क्रिएट कर सकता हूँ, इनपुट टाइप सबमिट। अगर हमें सबमिट की वैल्यू चेंज करनी है, जो बाय डिफॉल्ट वैल्यू आती है वो सबमिट आएगी। यहाँ पे सेव करता हूँ तो यहाँ पर सबमिट आएगी, लेकिन अगर मेरे को इसकी वैल्यू चेंज करनी है तो मैं यहाँ पर वैल्यू एट्रीब्यूट का यूज़ करूँगा एंड इसमें पास कर दूंगा सबमिट या फिर सेंड मैसेज। अब हम फाइल को सेव करते हैं तो देखिए यहाँ पर सेंड मैसेज लिखा गया। इसमें हम ब्रेक और पास कर देते हैं, ब्रेक ब्रेक। हम इस टेक्स्ट एरिया को रिसाइज भी कर सकते हैं जितना मर्जी चाहे। और अगर हम चाहते हैं कि हमारा टेक्स्ट एरिया रिसाइज ना हो तो सीएसएस की प्रॉपर्टी होती है एक रिसाइज, हम उसके मदद से टेक्स्ट एरिया को अनरिसाइजेबल बना देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक और बात बताई थी कि जो कॉल्स एट्रीब्यूट होता है टेक्स्ट एरिया में, वो टेक्स्ट एरिया की विड्थ को इंक्रीज करता है। तो मैं यहाँ पर 50 देता हूँ या फिर हम 70 दे देते हैं। अब हम फाइल को सेव करते हैं तो देखिए इस टेक्स्ट एरिया की विड्थ बढ़ जाएगी, ये देखिए। और अगर हम नंबर ऑफ रोज़ को इंक्रीज़ कर देते हैं, यहाँ पर मैं 80 पास कर देता हूँ, एक्चुअली 50 पास कर देते हैं, ज़्यादा हो जाएगा। मैं फाइल को सेव करता हूँ तो देखिए ये हमारी हाइट इंक्रीज़ हो चुकी है रोज़ की मदद से। तो इस ट्यूटोरियल के थ्रू आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हम फॉर्म एलिमेंट के अंदर टेक्स्ट एरिया इनपुट को क्रिएट कर सकते हैं। होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं W W W dot Learn2Earn Labs dot com slash contact us dot P H P. हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.